डियर फ्रेंड्स, मेरा नाम शकील है और आप देख रहे हैं Genius Shiksha। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम English पढ़ने वाले हैं, यानी आज से जो है हम English का जो सेशन चल रहा था न्यू, उसको जो है हम स्टार्ट कर दिए हैं। और आज जो है English सीखने का ये फाइव क्लास है, यानी पांचवा क्लास है। इससे पहले जो है हम चार क्लास करा चुका हूं और आज जो है हम पांचवा क्लास शुरू करने वाले हैं। और आज के इस क्लास में हम सीखने वाले हैं अंग्रेजी बारहखड़ी, यानी English me barakhadi सीखने वाले हैं। तो चलिए आज के इस क्लास को हम शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले आज के इस क्लास को कर दीजिए लाइक, क्योंकि आप जो है ना बाद में भूल जाते हैं। और आप जो है आज के इस क्लास को लास्ट तक और पूरे ध्यान से देखना, ताकि आपको जो है English me barakhadi आ जाए। यदि आपको जो है English me barakhadi क से ज्ञ तक आ जाता है तो आप जो है अंग्रेजी में नाम लिखना सीख जाएंगे। दुनिया का कोई भी नाम हो आप उसको फटाफट English में लिख सकते हो, ठीक है, या एड्रेस को भी आप अंग्रेजी में लिख सकते हो। तो चलिए आज के इस क्लास को हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये हिंदी में अ आ है, इसको हमने जो है English में भी आपको बताया था। आप यदि आपको जो है ये याद नहीं है अ आ English में या क ख ग याद नहीं है, तो आप जो है हमारे जो पिछले पुराने क्लास कराए हुए हैं उसमें जाकर आप अच्छे तरीके से इनको याद कर लीजिएगा। जब तक आपको क से ज्ञ तक English में याद नहीं होगा और अ आ याद नहीं होगा, तब तक ले आपको जो है ये भी आपको समझ में नहीं आएगा, ना आपको याद होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना हम इसको एक बार हम पढ़ते हैं हिंदी में। देखिए, अ आ ई, ई उ ऊ, ए ऐ, ओ औ, अन या अम, आहा, ठीक है। फिर इसके नीचे जो देखिए इसका मात्रा दिया हुआ है, इसी मात्रा का जो है नीचे यहाँ पे देखिए इसका English भी दिया है, ठीक है। अगर इसको आप अच्छे तरीके से याद कर लेते हैं तो आपको जो है ना English me barakhadi सीखना बिल्कुल आसान हो जाएगा। अगर इसको आप याद नहीं करेंगे ना, English में मात्रा जो है अगर इसको याद नहीं करते हैं तो आपको जो है ना English barakhadi याद नहीं होगा, ना आपको समझ में आएगा। तो देखिए यहाँ पे देखिए अ का कोई मात्रा नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आ, आ का मात्रा जो है ना इस प्रकार का होता है और इसका English जो होता है ना ए या डबल ए होता है। आ का जो यहाँ पे आ की मात्रा है, इस मात्रा के लिए जो है ना English जो होता है ना ए या डबल ए, ठीक है। यहाँ पे देखिए ई की मात्रा, यहाँ पे देखिए ये छोटी ई की मात्रा, इस मात्रा का जो English होता है ना, इस मात्रा का आई होता है। क्या होता है? आई होता है।
ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। ये जो है ना बड़ी ई, बड़ी ई की मात्रा इस प्रकार की होती है और इसका जो English होता है ना डबल ई होता है। क्या होता है? डबल ई से बड़ी ई की मात्रा। फिर यहाँ पे देखिए छोटी यू की मात्रा है, तो छोटी ऊ की मात्रा के लिए यू का प्रयोग करते हैं, यानी यू से छोटी ऊ की मात्रा। यहाँ पे देखिए बड़ी ऊ की मात्रा, तो डबल ओ से बड़ी ऊ की मात्रा होता है। क्या होता है? डबल ओ से बड़ी ऊ की मात्रा, ठीक है। यहां पे देखिए ए की मात्रा है, ठीक है, यहां पे ए की मात्रा है, तो ए की मात्रा के लिए English जो होता है ना ई होता है, ई से ए की मात्रा, ठीक है। यहाँ पे देखिए आई की मात्रा, यानी आई, आई की मात्रा, यहाँ पे देखिए आई का मात्रा का जो English होता है ना ए आई, यानी ए आई से आई की मात्रा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ओ और नीचे यहाँ पे ओ की मात्रा दिया है, तो ओ की मात्रा के लिए जो है ना ओ से ओ की मात्रा, ठीक है, यानी ओ की मात्रा के लिए English क्या होता है? ओ होता है। यहाँ पे देखिए औ, औ की मात्रा यहाँ पे है, तो औ की मात्रा का जो English होता है ना ए यू से औ की मात्रा, ठीक है। यहाँ पे देखिए अन या अम, तो अन के लिए ए एन अन और अम के लिए होता है ना ए एम से अम, ठीक है, ए एन से अन या ए एम से अम, ठीक है। यहाँ पे देखिए अह यानी विसर्ग, यहाँ तो इन विसर्ग के लिए English जो होता है ना ए एच से अह की मात्रा, क्या होता है? ए एच से अह की मात्रा। तो आप इसको अच्छे तरीके से याद कर लेंगे तो आपको जो है इंग्लिश बारहखड़ी याद हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको याद नहीं करेंगे आप कितनों भी रटते रह जाएंगे, आप इसको याद नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक बार हम कंप्लीट करते हैं। अ, अ की कोई मात्रा नहीं होता है। आ, आ की मात्रा के लिए क्या होता है English? ए या डबल ए। छोटी ई की मात्रा के लिए क्या होता है? आई। बड़ी ई की मात्रा के लिए क्या होता है? डबल ई। छोटी ओ की मात्रा के लिए क्या होता है? यू। और बड़ी ओ की मात्रा के लिए होता है डबल ओ। और ए की मात्रा के लिए होता है ई। और आई की मात्रा के लिए होगा ए आई सी आई। ओ की मात्रा के लिए होगा ओ। औ की मात्रा के लिए क्या होगा? ए यू, ठीक है। अन या अम की मात्रा के लिए क्या होगा? ए एन से अन की मात्रा, ए एम से अम की मात्रा, ठीक है। और अह की मात्रा यानी विसर्ग के लिए क्या होगा? ए एच से विसर्ग होगा, ठीक है ना, यानी मात्रा विसर्ग का होगा अह की मात्रा, ठीक है ना। तो इसको आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, उसके बाद जो है ना आपको इंग्लिश बारहखड़ी सीखना इजी हो जाएगा। देखिए कैसे होगा, तो इन सभी में मात्रा लग चुका है क में, तो क्या है ये जो है क का बारहखड़ी है, ठीक है ना। यहां पे देखिए क का की की कु कू के कै को कौ कन या कम कह, ठीक है। अगर आपको हिंदी में बारहखड़ी याद नहीं है तो सबसे पहले आप जो है ना इनको हिंदी में बारहखड़ी आप सीख लीजिए, तभी जाकर आप जो है इस क्लास को आप करना, ठीक है। तो चलिए अब जो है हम क का जो बारहखड़ी यहाँ पे दिया है हम उसको जो है English में लिखकर उसके बाद हम पढ़ना यहाँ पे सीखेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तो मैं बता दूं, जो बारहखड़ी होता है ना क से ज्ञ तक हिंदी का, उसमें जो है ना प्रत्येक पहला अक्षर जो होगा क से ज्ञ तक इंग्लिश बारहखड़ी, उसके प्रत्येक पहला अक्षर में जो है ना अ की साउंड आता है, ठीक है। क्या आता है? अ की साउंड आता है, जो हमने हिंदी के क्लास में ही बताया था। देखिए क, क, ये जो है ना दो अक्षर आधा क और अ से मिलकर बना हुआ रहता है, ठीक है ना। तो इसका English जो होगा ना, ऐसे में आधा क के लिए क्या होगा, के होगा, ठीक है। और इस अ के लिए हम क्या लगाएंगे, ए लगाएंगे, तब ये बनता है क, ठीक है ना। क्या बनता है, क। तो यहां पे देखिए आप इसी प्रकार से हम यहां पे देखेंगे के ए से क, ठीक है। क्या होगा, अगर हम सही मायने में इसका सही हम देखें यहाँ पे तो क्या होगा, के ए से क, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है ना इसमें अ की साउंड आ रहा है, तो के से क और अ की साउंड के लिए यहाँ पे हम ए लगाए हैं। आपको जो है ना अभी तक आपने जो पढ़ा होगा ना इस तरह का पढ़ा होगा, हम भी वहीं बचपन में पढ़े हुए थे के से क, ठीक है। तो आप दोनों तरीके से याद कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। के से क या के ए से क, ठीक है ना। तो ये सबसे अच्छा रहेगा के ए से क, ताकि आपको ये समझ में आए कि यहाँ पे क तो उच्चारण हो रहा है, उसमें साथ साथ में जो है ना अ के भी साउंड आ रहा है, तो अ के साउंड के लिए हम ए लगाएंगे, ठीक है। तो के ए से क, या आप इस तरह से भी याद कर सकते हैं के से क, ठीक है। तो यहां पे देखिए का, तो का के लिए क्या होगा, यहां पे क है, क के लिए क्या लिखेंगे, के, ठीक है। तो यहां पे देखिए आ की मात्रा के लिए क्या है, ए या डबल ए, ठीक है। तो आप दोनों तरह से यूज कर सकते हैं, ए या डबल ए का, ठीक है। तो ये के ए से का, या आप इसको जो है ना के डबल ए से भी आप लिख सकते हो। आपको कहीं कहीं पे देखिए के से क मिलेगा, कहीं कहीं पे आपको के ए से क भी मिलेगा, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, इसलिए हम दोनों तरीके से यहाँ पे बता रहे हैं। यहाँ पे देखिए के ए से का, या आपको कहीं कहीं मिलेगा के डबल ए से का, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए क में छोटी ई की मात्रा लगा है, तो छोटी ई की मात्रा देखिए यहाँ पे क, क का English यहाँ पे लिख देंगे के, ठीक है। अब छोटी ए की मात्रा के लिए हम क्या लगाएंगे, यहाँ पे देखिए आई है, तो हम यहाँ पे जो है ना आई लिख देंगे। तो के आई से होगा की, क्या होगा, क हर्षिकार की, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब इस क में जो है ना बड़ी ए की मात्रा का प्रयोग हुआ है, तो क के लिए हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे के, के से क, और बड़ी ए की मात्रा के लिए हम क्या लगाएंगे, यहाँ पे डबल ई लगाएंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, की, यानी के डबल ई से बड़ी की हो जाएगा, ठीक है ना। यहां पे देखिए क में जो है ना छोटी ऊ की मात्रा है, तो देखिए के से क, और इसमें जो है ना छोटी ऊ की मात्रा लगा है, तो छोटी ऊ की मात्रा का English क्या होता है, यू होता है, तो हम यहाँ पे यू लिख देंगे, तो ये हमारा बन गया कु, यानी छोटी ऊ की मात्रा वाला कु। तो देखिए के यू से कु, क हर्षुकार कु। यहाँ पे देखिए इसमें जो है ना कु है, यानी क में बड़ी ऊ की मात्रा है, तो देखिए क के लिए हम क्या लिखेंगे यहाँ पे के, और बड़ी ऊ की मात्रा के लिए देखिए यहाँ पे क्या होता है English बड़ी ऊ की मात्रा का डबल ओ होता है, ठीक है, तो के डबल ओ से कु, आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए के यानी क पे ए की मात्रा है, तो क के लिए क्या लिखेंगे यहाँ पे के, और ए की मात्रा के लिए देखिए यहाँ पे क्या है, ए की मात्रा के लिए ई है ना, तो यहाँ पे बस ई लिख देंगे, यानी के क के लिए हम के लिख दिए और मात्रा जो है ना यहाँ पे हम ए की मात्रा के लिए यहाँ पे ई लिख दिए, तो क्या हो गया के ई से के, ठीक है। यहाँ पे देखिए क, तो क पे आई की मात्रा है, तो देखिए क के लिए हम क्या लिखेंगे के, और यहाँ पे जो है ना आई की मात्रा है, तो आई की मात्रा का English क्या होता है ए आई से आई की मात्रा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए के ए आई से क्या हो गया क, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए को, यानी क में ओ की मात्रा, तो देखिए क के लिए हम क्या लिखेंगे के, और इसमें जो ओ की मात्रा है ना यहाँ पे ओ की मात्रा का English देखिए क्या है ओ है, तो हम यहाँ पे ओ लगा देंगे, तो के ओ से क्या हो गया को, ठीक है। यहाँ पे देखिए क, क में औ की मात्रा है, तो देखिए यहाँ पे क के लिए क्या लिखेंगे के, और इसमें औ की मात्रा है, तो औ की मात्रा के लिए क्या होगा ए यू, यानी के ए यू से क्या होगा कौ होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए कन या कम, तो देखिए क का हम English यहाँ पे लिखेंगे, फिर यहाँ पे मात्रा है अन या अम की, तो क्या है अन के लिए लिखेंगे ए एन, यानी के ए एन से कन या कम के लिए क्या होगा के ए एम, ठीक है। तो के ए एन से कन या के ए एम से कम, ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए कह, तो इसका English होगा के से क, और इस अह की मात्रा के लिए यानी विसर्ग के लिए क्या होगा ए एच, तो यहाँ पे हम ए एच लिख देंगे। तो देखिए ये हमारा बन गया के ए एच से कह। तो इस प्रकार से देखिए हम मात्रा का प्रयोग करते हुए यानी English मात्रा का प्रयोग करते हुए हम यहाँ पे English में क का kakahara यहाँ पे हम लिख दिए हैं। तो देखिए इसको अब पढ़ेंगे कैसे, तो यहाँ पे देखिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे देखिए तो मैंने बताया था कि के से भी क होता है या के ए से भी क होगा, आप दोनों तरीके से जो मर्जी, आप जो तरीका आपको अच्छा लगे उस तरह से आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए के ए, देखिए मात्रा यहाँ पे के ए से का, या कहीं कहीं पे आपको मिलेगा के डबल ए से का, ठीक है। यहाँ पे देखिए के आई से की, के डबल ई से की, के यू से कु, के डबल ओ से कु, के ई से के, के ए आई से कै, के ओ से को, के ए यू से कौ, के ए एन से कन या के ए एम से कम, ठीक है, के ए एच से कहा। तो इस प्रकार से आप जो है ना क का इंग्लिश बारहखड़ी याद कर लीजिएगा। अगर आपको जो है ना ये हिंदी की मात्रा इंग्लिश में याद हो गया और फिर उसको जो है ना आप क से कह तक याद कर लेंगे तो आप जो है अपने आप ख का, ग का, घ का यानी ज्ञ तक आप इसको याद कर सकते हैं बिना देखे हुए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है ना हिंदी की जो मात्रा दिया है इसको आपको इंग्लिश में याद कर लेना है। देखिए यहाँ पे अ की कोई मात्रा नहीं होता है, ठीक है। आ की मात्रा के लिए यहाँ पे क्या है, ए या डबल ए, ठीक है। छोटी ई की मात्रा के लिए क्या है, आई है। बड़ी ई की मात्रा के लिए क्या है, डबल ई है। छोटी ऊ की मात्रा के लिए यू है और बड़ी ऊ की मात्रा के लिए क्या है, डबल ओ है। ए की मात्रा के लिए ई है और ए की मात्रा के लिए देखिए यहाँ पे ए आई है। ओ की मात्रा के लिए क्या होता है, ओ। औ की मात्रा के लिए ए यू, अन या अम की मात्रा के लिए यहाँ पे देखिए ए एन से अन या ए एम से अम, ठीक है। अह की मात्रा के लिए विसर्ग के लिए ए एच से हो गया, ठीक है। तो आप इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद जो है ना आप जो है ना खुद से इसको आप लिख करके याद कर सकते हैं, ठीक है ना। आपको हिंदी में kakahara याद है यानी क से ज्ञ तक याद है तो आप जो है इसको आसानी से इसको याद करने के बाद जो है आप इसको आसानी से अपने आप बैठा करके आप इसको लिख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए हम ख का भी इसी प्रकार से हम लिखना सीखते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे मान लीजिए यहाँ पे ख, ख क्या है, ख का हम यहाँ पे इंग्लिश लिखेंगे के एच या आपको मिलेगा के एच ए से ख, ठीक है। तो दोनों तरीके से आप जो तरीका आपको अच्छा लगे उसको आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ख के बाद क्या आता है, खा, सेम देखिए यहाँ पे क है। अब हम क्या है यहाँ पे जो है हम ख का kakahara सीख रहे हैं। यहाँ पे हमने क का सीखा था, यहाँ पे क्या है अभी हम ख का सीखेंगे, यहाँ पे हम लिखना सीखेंगे, फिर उसके बाद जो है उसको पढ़ना भी सीखेंगे। देखिए यहाँ पे तो जिस तरह से यहाँ पे क का इंग्लिश लिखे थे के, सेम इसी तरह से यहाँ पे ख का इंग्लिश लिखेंगे क्या, के एच। अब इसमें जो है ना मात्रा लगा है, उस मात्रा का इंग्लिश लिख देंगे, हमारा बन जाएगा काम। यहाँ पे देखिए इसमें क्या चीज का मात्रा है, आ की मात्रा। तो देखिए आ की मात्रा के लिए इंग्लिश क्या होता है, ए या डबल ए। तो देखिए यहाँ पे ए के एच ए से खा हो जाएगा, या यहाँ पे देखिए के एच डबल ए, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई एक लिख सकते हैं या आप दोनों तरीके से याद कर सकते हैं, ठीक है ना। आपको एक बात दिमाग में आ रहा होगा कि यहां पे जो है ना क के लिए यहां पे के या के ए लिखे हैं, ठीक है। तो यहां पे भी ना क का यहां पे के ए लिखिए नहीं, देखिए यहां पे अगर सिंगल कोई भी हिंदी का व्यंजन अक्षर रहे क से ज्ञ तक, अगर उसमें कोई मात्रा नहीं रहता है तो उसमें जो है ना अ की साउंड आता है, उसके लिए जो है हम ए लगाते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ही किसी अक्षर पे कोई मात्रा लग गया तो उसमें हम ए नहीं लगाएंगे, यानी जिस मात्रा का जो English होगा उसी को हम उसके साथ में लिख देंगे। तो देखिए यहाँ पे क है ना, तो क में क्या है, आ की मात्रा आया है, यहाँ पे देखिए आ की मात्रा आया है ना, तो क के लिए हम क्या लिख दिए हैं, के लिख दिए हैं। और यहाँ पे जो है ना इस मात्रा के लिए हम ए लिख दिए हैं, यहाँ पे डबल ए भी लिख सकते हैं आप, चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ख, तो इसी प्रकार से हम जो है ना आ की मात्रा के लिए क्या लिखेंगे, यहाँ पे ए लिख दिए हैं या के एच से ख, और इसमें जो है ना आ की मात्रा कहीं पे डबल ए भी लिखा हुआ रहता है तो हम डबल ए लगा दिए, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, के एच ए से खा, ठीक है। यहां पे देखिए अब जो आएगा ना खी आएगा, खी के लिए क्या होगा, ख के लिए क्या होगा, के एच, ठीक है। और इसमें छोटी ई की मात्रा है, तो छोटी ई की मात्रा के लिए English क्या होगा, आई होगा, तो हम यहां पे आई लिख देंगे, तो ये हो जाएगा के एच आई से खी। क्या होगा, के एच आई से खी। अपने दिमाग से यहां पे लिखिए, देखना नहीं है ऊपर, ठीक है। यहां पे देखिए, यहां पे खी, ये जो है ना बड़ी खी है, तो इस खी का English देखिए क्या होगा, यहां पे हम लिखेंगे ख का English देखिए, ख, ख का English क्या होगा, के एच, और यहां पे देखिए बड़ी ई की मात्रा, तो बड़ी ई की मात्रा के लिए क्या होता है, डबल ई होता है, तो यहां पे हम डबल ई लिख देंगे, क्या लिख देंगे, डबल ई। तो ये देखिए ये बन गया हमारा के एच डबल ई से खी। अब देखिए यहाँ पे कु है, तो इसके बाद जो है ना ख में हम लिखेंगे खू, तो यहाँ पे देखिए खू का देखिए English कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे इजी है, यहाँ पे देखिए ख, ख का हम English लिख दिए, क्या हो गया, के एच, के एच से ख, और इसमें जो है ना छोटी ऊ की मात्रा का प्रयोग हुआ है, तो यहां पे देखिए छोटी ऊ की मात्रा का English जो होता है ना यू होता है, देखिए के एच यू से खू, अब यहां पे खू, खू देखिए, तो ख का हम English लिखेंगे के एच, और इसमें जो मात्रा लगा है ना इसका English यहाँ पे लिख देंगे, तो हमारा काम बन गया। तो बड़ी ऊ की मात्रा का जो English होता है ना डबल ओ होता है, ठीक है। तो के एच डबल ओ से खू। आगे देखिए यहाँ पे खे, तो यहां पे देखिए खे का English क्या होगा, तो ख का हम English लिखेंगे के एच, ठीक है। अब इसमें मात्रा क्या लगा है, ए की मात्रा, तो ए के मात्रा के लिए होता है ई। देखिए यहाँ पे ई हम लिख दिए, ये हो गया हमारा के एच ई से खे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे खय, तो खय का भी इजी है लिखना। यहाँ पे देखिए ख का English लिखेंगे सबसे पहले के एच, यानी आप जो है हिंदी के व्यंजन कोई भी हो क से ज्ञ तक आप उसका kakahara English में लिख रहे हैं तो उस अक्षर का सबसे पहले English लिख दीजिए और उसमें जो मात्रा लगा है ना उसका English लिख दीजिए, आपका काम बन गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे ख का kakahara हम पढ़ रहे हैं तो ख का English के एच लिख दिए, इसमें मात्रा जो लगा ना ए की मात्रा लगा है तो यहाँ पे हम ए आई से लिख देंगे आई की मात्रा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए के एच ए आई से खाए, ठीक है। यहाँ पे देखिए खो, तो खो का English देखिए क्या होगा, ख का हम English लिखेंगे के एच और यहाँ पे ओ की मात्रा लगा है तो ओ की मात्रा के लिए ओ होता है के एच ओ से खो। यहाँ पे देखिए खो, तो खो का English क्या होगा, देखिए यहाँ पे ख का English सेम के एच और औ की मात्रा के लिए होगा ए यू, तो ये हमारा बन गया के एच ए यू से खो, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे खन या खम, तो इसका क्या होगा, ख का English लिखेंगे के एच और इस बिंदी के लिए कहीं कहीं पे एन का प्रयोग होता है यानी अन या कहीं पे अम भी होता है। देखिए के एच ए एन से खन या खम, खम देखिए के एच ए एम से खम, ठीक है। तो आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद जो है ना ख, तो ख देखिए ख का English के एच और इसमें जो विसर्ग लगा है ना इसका जो English होता है ए एच होता है, तो यहाँ पे हम ए एच लिख देंगे। तो देखिए के एच ए एच से ख, तो इस प्रकार से आप जो है ना क ख ग घ यानी ज्ञ तक आप जो है ना english me barakhadi आप लिखकर आप इसको पढ़ना सीख सकते हैं। तो देखिए इसको हम पढ़ेंगे कैसे, के एच से ख या के एच ए से ख, आप दोनों में से कोई एक ही पढ़िएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए के एच ए से खा या के एच डबल ए से खा, इसको भी आप दोनों में से कोई एक ही याद कीजिएगा, ठीक है ना। के एच आई से खी, के एच डबल ई से खी, के एच यू से खू, के एच डबल ओ से खू, के एच ई से खे, के एच ए आई से खाए, के एच ओ से खो, के एच ए यू से खाओ, के एच ए एन से खन या के एच ए एम से खम। यहाँ पे देखिए के एच ए एस से ख। तो आप इस तरह से इसको याद कर सकते हैं। तो आप जो है ना अगर इसको याद कर लेते हैं इतना ही, तो आप ग का भी याद कर लीजिएगा। ग, देखिए ग का क्या होगा, जी से ग या जी ए से गा। इसके बाद गा, तो गा का क्या होगा, जी ए या जी डबल ए से गा। गी का क्या होगा, जी आई से गी। फिर गी, तो गी का क्या होगा, जी डबल ई से गी। फिर इसी प्रकार से गु, तो जी यू से गु, गु तो जी डबल ओ से गु, गे जी ई से गे, गए जी ए आई से गए, गो जी ओ से गो, गौ जी ए यू से गौ, गन या गम तो जी ए एन से गन या जी ए एम से गम, गह जी ए एच से गह। तो आप जो है ना इसको याद कर लेंगे, हिंदी की मात्रा यहाँ पे जो है ना इसको याद कर लेंगे, फिर इसको English में भी याद कर लेंगे। जो मात्रा है ना हिंदी का उसको आप English में याद कर लेंगे और आप जो है ना क से ज्ञ तक हिंदी में kakahara याद कर लेंगे, तो आप जो है ना इसको आप English में भी याद कर सकते हैं। यानी आप जो है ना क से कह तक, यानी क का इंग्लिश बारहखड़ी सीख लीजिए, याद कर लीजिए। उसके बाद जो है ना अपने मन से ख का, ग का, घ का, च का, छ का, यानी ज्ञ तक आप बैठाकर याद कर सकते हैं। पहले इनको आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, उसके बाद जो है ना ज्ञ तक आपको अपने आप याद हो जाएगा। एक बार अपने मन में, यानी एक बार जो हम जिस तरह से पढ़े हैं ना उस तरह से आप अपने मन में उसको बोलकर पढ़िएगा, ठीक है। और फिर उसको जो है ना अपने बुक में, अगर आप, आपके पास जो है ना गुड English है तो उसमें जो है आप इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। लेकिन इनको तो याद करना सबसे जरूरी है आपको, English का जो मात्रा है ना इसको अगर ये याद नहीं होगा आपको तो इंग्लिश बारहखड़ी आपको नहीं आएगा। तो आप इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिए। अगर इसको ही आपने याद कर लिया क से ज्ञ तक English me barakhadi, तो आपको जो है ना English में एड्रेस और किसी का भी नाम जो है ना आप English में आसानी से लिख देंगे, या आप जो है ना व्हाट्सएप पे English में चैटिंग कर सकेंगे। तो आप इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिए। तो चलिए आप जो है ना इस क्लास को लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि आज का जो क्लास होगा ना थोड़ा लंबा होगा, लेकिन आपके लिए जो है ना ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। या तो आप चैटिंग करिए, या आप English में नाम लिखना सीखिए, या आप एड्रेस लिखिए। अगर ये कंप्लीट तो आपको सारे कंप्लीट, ठीक है। तो चलिए अब जो है हम चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे, जहां पे हम क से ज्ञ तक English me barakhadi सीखेंगे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, अब जो है हम यहाँ पे क से ज्ञ तक English me barakhadi यहाँ पे हम सीखेंगे। तो आइए यहाँ पे हम शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम क का English barakhadi यहाँ पे सीखेंगे। तो देखिए क का जो English होता है ना, के से क या के ए से का, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई भी एक याद कर लेना, या हो सके तो आप दोनों याद कर लेना, क्योंकि कहीं-कहीं पे आपको क के लिए के मिलेगा और कहीं-कहीं पे आपको के ए से क मिलेगा, तो आप वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होइएगा, इसलिए मैं यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, इसके बाद है का, तो का का English होता है ना के ए से का या के डबल ए से का, दोनों तरीके से सही है। आपको जो अच्छा लगे उस तरह से आप याद कर लीजिएगा। आपको दोनों तरीके में से कोई भी एक तरीका आपको कहीं पे भी मिल सकता है, ठीक है। के ए से क यानी के ए से का, के डबल ए से का, ठीक है। के आई से की, के डबल ई से की, के यू से कु, के डबल ओ से कु, के ई से के, के ए आई से कै, के ओ से को, के ए यू से कौ, के ए एन से कन या के ए एम से कम। यहाँ पे देखिए कह, तो कह का English होता है के ए एच से कह। अब हम सीखेंगे ख का इंग्लिश बारहखड़ी। यहाँ पे देखिए के एच से ख, यहाँ पे जो है हम के एच ए हम नहीं लिखे हैं, आप उस तरह से भी याद कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखिए के एच ए से खा, के एच आई से खी, के एच डबल ई से खी, के एच यू से खू, के एच डबल ओ से खू, के एच ई से खे, के एच ए आई से खाए, के एच ओ से खो, के एच ए यू से खाओ, के एच ए एन से खन या के एच ए एम से खम, के एच ए एच से खह। अब हम ग का इंग्लिश बारहखड़ी यहाँ पे सीखेंगे। जी से ग, जी ए से गा, जी आई से गी, जी डबल ई से गी, जी यू से गु, जी डबल ओ से गु, जी ई से गे, जी ए आई से गै, जी ओ से गो, जी ए यू से गौ, जी ए एन से गन या जी ए एम से गम, जी ए एच से गह। अब हम घ का English सीखेंगे।
जी एच से घ, जी एच ए से घा, जी एच आई से घी, जी एच डबल ई से घी, जी एच यू से घू, जी एच डबल ओ से घू, जी एच ई से घे, जी एच ए आई से घाय, जी एच ओ से घो, जी एच ए यू से घाव, जी एच ए एन से घन या जी एच ए एम से घम, जी एच ए एच से घ। अब हम यहाँ पे च का इंग्लिश बारहखड़ी सीखेंगे। अंग का इंग्लिश बारहखड़ी नहीं हम सीखेंगे क्योंकि उसका यूज जो है नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए सी एच से च, सी एच ए से चा, सी एच आई से ची, सी एच डबल ई से ची, सी एच यू से चू, सी एच डबल ओ से चू, सी एच ई से चे, सी एच ए आई से चै, सी एच ओ से चो, सी एच ए यू से चौ, सी एच ए एन से चन या सी एच ए एम से चम, सी एच ए एच से चह। इसके बाद हम छ का इंग्लिश बारहखड़ी यहाँ पे सीखेंगे। सी डबल एच से छ, सी डबल एच ए से छा, सी डबल एच आई से छी, सी डबल एच डबल ई से छी, सी डबल एच यू से छू, सी डबल एच डबल ओ से छू, सी डबल एच ई से छे, सी डबल एच ए आई से छै, सी डबल एच ओ से छो, सी डबल एच ए यू से छौ, सी डबल एच ए एन से छन या सी डबल एच ए एम से छम, सी डबल एच ए एच से छह। अब हम ज का इंग्लिश बारहखड़ी सीखेंगे। जे से ज, जे ए से जा, जे आई से जी, जे डबल ई से ची, जे यू से जू, जे डबल ओ से जू, जे ई से जे, जे ए आई से जय, जे ओ से जो, जे ए यू से जौ, जे ए एन से जन या जे ए एम से जम, जे ए एच से जह, जे एच से झ, जे एच ए से झा, जे एच आई से झी, जे एच डबल ई से झी, जे एच यू से झू, जे एच डबल ओ से झू, जे एच ई से झे, जे एच ए आई से झै, जे एच ओ से झो, जे एच ए यू से झौ, जे एच ए एन से झन या जे एच ए एम से झम, जे एच ए एच से झ। ट का टी से ट, टी ए से टा, टी आई से टी, टी डबल ई से टी, टी यू से टू, टी डबल ओ से टू, टी ई से टे, टी ए आई से टाई, टी ओ से टो, टी ए यू से टौ, टी ए एन से टन या टी ए एम से टम, टी ए एच से टह। ठ का टी एच से ठ, टी एच ए से ठा, टी एच आई से ठी, टी एच डबल ई से ठी, टी एच यू से ठू, टी एच डबल ओ से ठू, टी एच ई से ठे, टी एच ए आई से ठाए, टी एच ओ से ठो, टी एच ए यू से ठाओ, टी एच ए एन से ठन या टी एच ए एम से ठम, टी एच ए एच से ठह। ड का डी से ड, डी ए से डा, डी आई से डी, डी डबल ई से डी, डी यू से डू, डी डबल ओ से डू, डी ई से डे, डी ए आई से डाई, डी ओ से डो, डी ए यू से डौ, डी ए एन से डन या डी ए एम से डम, डी ए एस से डह। ढ का डी एच से ढ, डी एच ए से ढा, डी एच आई से ढी, डी एच डबल ई से ढी, डी एच यू से ढू, डी एच डबल ओ से ढू, डी एच ई से ढे, डी एच ए आई से ढाई, डी एच ओ से ढो, डी एच ए यू से ढाओ, डी एच ए एन से ढन या डी एच ए एम से ढम, डी एच ए एच से ढह।
इसके बाद हम अणा का बारहखड़ी सीखेंगे इंग्लिश में। एन से अणा, एन ए से अणा, एन आई से इणी, एन डबल ई से इणी, एन यू से उणु, एन डबल ओ से उणु, एन ई से इणे, एन ए आई से अड़े, एन ओ से अणो, एन ए यू से अड़ौ, एन ए एन से अड़न या एन ए एम से अड़म, एन ए एस से अड़ह।
त का टी से त, टी ए से ता, टी आई से ती, टी डबल ई से ती, टी यू से तू, टी डबल ओ से तू, टी ई से ते, टी ए आई से तय, टी ओ से तो, टी ए यू से तौ, टी ए एन से तन या टी ए एम से तम, टी ए एच से तह। थ का टी एच से थ, टी एच ए से था, टी एच आई से थी, टी एच डबल ई से थी, टी एच यू से थू, टी एच डबल ओ से थू, टी एच ई से थे, टी एच ए आई से थै, टी एच ओ से थो, टी एच ए यू से थौ, टी एच ए एन से थन या टी एच ए एम से थम, टी एच ए एस से थह। द का डी से द, डी ए से दा, डी आई से दी, डी डबल ई से दी, डी यू से दू, डी डबल ओ से दू, डी ई से दे, डी ए आई से दै, डी ओ से दो, डी ए यू से दौ, डी ए एन से दन या डी ए एम से दम, डी ए एच से दह। ध का डी एच से ध, डी एच ए से धा, डी एच आई से धी, डी एच डबल ई से धी, डी एच यू से धू, डी एच डबल ओ से धू, डी एच ई से धे, डी एच ए आई से धै, डी एच ओ से धो, डी एच ए यू से धौ, डी एच ए एन से धन या डी एच ए एम से धम, डी एच ए एस से धह। न का एन से न, एन ए से ना, एन आई से नी, एन डबल ई से नी, एन यू से नु, एन डबल ओ से नू, एन ई से ने, एन ए आई से नाय, एन ओ से नो, एन ए यू से नौ, एन ए एन से नन या एन ए एम से नम, एन ए एस से नह। प का पी से प, पी ए से पा, पी आई से पी, पी डबल ई से पी, पी यू से पू, पी डबल ओ से पू, पी ई से पे, पी ए आई से पै, पी ओ से पो, पी ए यू से पौ, पी ए एन से पन या पी ए एम से पम, पी ए एच से पह। फ का पी एच से फ या एफ से भी फ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पी एच से फ का हम इंग्लिश बारहखड़ी सीखेंगे। पी एच ए से फा, पी एच आई से फी, पी एच डबल ई से फी, पी एच यू से फू, पी एच डबल ओ से फू, पी एच ई से फे, पी एच ए आई से फै, पी एच ओ से फो, पी एच ए यू से फौ, पी एच ए एन से फन या पी एच ए एम से फम, पी एच ए एस से फह। ब का बी से ब, बी ए से बा, बी आई से बी, बी डबल ई से बी, बी यू से बू, बी डबल ओ से बू, बी ई से बे, बी ए आई से बै, बी ओ से बो, बी ए यू से बौ, बी ए एन से बन या बी ए एम से बम, बी ए एच से बह। भ का बी एच से भ, बी एच ए से भा, बी एच आई से भी, बी एच डबल ई से भी, बी एच यू से भू, बी एच डबल ओ से भू, बी एच ई से भे, बी एच ए आई से भय, बी एच ओ से भो, बी एच ए यू से भौ, बी एच ए एन से भन या बी एच ए एम से भम, बी एच ए एस से भह। म का एम से म, एम ए से मा, एम आई से मी, एम डबल ई से मी, एम यू से मु, एम डबल ओ से मु, एम ई से मे, एम ए आई से मैं, एम ओ से मो, एम ए यू से मौ, एम ए एन से मन या एम ए एम से मम, एम ए एस से मह। य का वाई से य, वाई ए से या, वाई आई से यई, वाई डबल ई से यई, why you से यू, वाई डबल ओ से यू, वाई ई से ये, वाई ए आई से य, वाई ओ से यो, वाई ए यू से यौ, वाई ए एन से यन या वाई ए एम से यम, वाई ए एस से यह। र का आर से र, आर ए से रा, आर आई से री, आर डबल ई से री, आर यू से रू, आर डबल ओ से रू, आर ई से रे, आर ए आई से रै, आर ओ से रो, आर ए यू से रौ, आर ए एन से रन या आर ए एम से रम, आर ए एस से रह।
ल का एल से ल, एल ए से ला, एल आई से ली, एल डबल ई से ली, एल यू से लू, एल डबल ओ से लू, एल ई से ले, एल ए आई से लय, एल ओ से लो, एल ए यू से लौ, एल ए एन से लन या एल ए एम से लम, एल ए एस से लह। व का भी या डब्ल्यू से व होता है। तो देखिए यहाँ पे हम भी या डब्ल्यू कोई भी एक वर्ड्स लेकर आप इसका इंग्लिश बारहखड़ी आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम भी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, भी ए से वाह, भी आई से वी, भी डबल ई से वी, भी यू से उ, भी डबल ओ से ऊ, भी ई से वे, भी ए आई से वाई, भी ओ से ओ, भी ए यू से वाओ, भी ए एन से वन या भी ए एम से वम, भी ए एस से वह। तालव्य श का, जिसका हम श उच्चारण करते हैं, एस एच से श, एस एच ए से शा, एस एच आई से शी, एस एच डबल ई से सी, एस एच यू से शु, एस एच डबल ओ से सु, एस एच ई से शे, एस एच ए आई से शय, एस एच ओ से सो, एस एच ए यू से सौ, एस एच ए एन से शन या एस एच ए एम से शम, एस एच ए एस से शह। मूर्धन्य श का, तो इसका उच्चारण श होता है। एस एच से श, एस एच ए से शा, एस एच आई से शी, एस एच डबल ई से शी, एस एच यू से शु, एस एच डबल ओ से शु, एस एच ई से से, एस एच ए आई से शय, एस एच ओ से शो, एस एच ए यू से शौ, एस एच ए एन से शन या एस एच ए एम से शम, एस एच ए एस से शह। दंत स का एस से स, एस ए से सा, एस आई से सी, एस डबल ई से सी, एस यू से सु, एस डबल ओ से सु, एस ई से से, एस ए आई से सै, एस ओ से सो, एस ए यू से सौ, एस ए एन से सन या एस ए एम से सम।
एस ए एस से सह, ह का एच से ह, एच ए से हा, एच आई से ही, एच डबल ई से ही, एच यू से हु, एच डबल ओ से हु, एच ई से हे, एच ए आई से है, एच ओ से हो, एच ए यू से हाउ, एच ए एन से हन या एच ए एम से हम, एच ए एस से हा ह। छ का के एस एच से छ, के एस एच ए से छा, के एस एच आई से छी, के एस एच डबल ई से छी, के एस एच यू से छु, के एस एच डबल ओ से छु, के एस एच ई से छे, के एस एच ए आई से छै, के एस एच ओ से छो, के एस एच ए यू से छौ, के एस एच ए एन से छन या के एस एच ए एम से छम, के एस एच ए एस से छह। त्र का टी आर से त्र, टी आर ए से त्रा, टी आर आई से त्री, टी आर डबल ई से त्री, टी आर यू से त्रु, टी आर डबल ओ से त्रु, टी आर ई से त्रे, टी आर ए आई से ट्राई, टी आर ओ से त्रो, टी आर ए यू से त्रौ, टी आर ए एन से त्रन या टी आर ए एम से त्रम, टी आर ए एस से त्रह। ज्ञ का जी वाई से ज्ञ, जी वाई ए से ज्ञा, जी वाई आई से ज्ञई, जी वाई डबल ई से ज्ञई, जी why you से ग्यू, जी वाई डबल ओ से ग्यू, जी वाई ई से गे, जी वाई ए आई से ज्ञ, जी वाई ओ से ग्यो, जी वाई ए यू से ग्यो, जी वाई ए एन से ज्ञान या जी वाई ए एम से ज्ञम, जी वाई ए एस से ज्ञ। तो फ्रेंड्स आज के इस क्लास में बस इतना ही। आज के क्लास आपको कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज के इस क्लास को आप जो है ना क से ज्ञ तक बार बार आप रिपीट कीजिए, हो सके तो इसको जो है ना आप अपने कॉपी में लिख करके इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, ताकि आपको जो है ना इंग्लिश में नाम और एड्रेस तथा व्हाट्सएप पे चैटिंग करना आ जाए। तो गाइज आज के इस क्लास को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड्स को व्हाट्सएप फेसबुक जो भी है वहाँ पे शेयर कर दीजिए, ताकि वे लोग भी घर बैठे आसानी से इंग्लिश बारहखड़ी को सीख जाएं। और आप जो है ना हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन दिख रहा है ना उसको ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब भी क्लास कराऊंगा तो उसका नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपके मोबाइल पर मिलता रहे। जय हिंद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट इंग्लिश के क्लास में।